हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल electric mind में। आज हम स्पिन की मोटर wanding की वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि स्पिन की मोटर कैसे वाइंड होएगी और एक नए तरीके से हम वाइंड करेंगे। देखा होगा आपने, अधिकतर लोग बाग लच्छे पे मोटर बनाते हैं, लेकिन मैं हमेशा से इन लकड़ी के गुटकों पे मोटर बनाता हूँ। मुझे बहुत ईज़िली लगता है इस लकड़ी के गुटकों पे मोटर बनाना, और मोटर में फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आती है इससे। और आप देख सकते हो ये दो दो के हम दो बारी चार सेट निकालेंगे, एक बार में हम दो सेट निकालेंगे रनिंग के, और एक बार में फिर से हम दो सेट निकालेंगे। ऐसे हमारे टोटल चार सेट निकलेंगे। ये आप देख सकते हो मेरे दो सेट कंप्लीट हो गए हैं। ऐसे ही हम दो सेट और निकालेंगे रनिंग के, और ऐसे ही हम स्टार्टिंग के भी ही दो दो सेट निकालेंगे। ये निकालने को तो हम एक बार में ही चार सेट निकाल सकते हैं, लेकिन हम दो दो करके ही निकाल रहे हैं। इस लकड़ी के गुटकों पे आप चाहो तो एक ही बार में चार सेट निकाल सकते हैं, लेकिन मैं दो दो करके ही निकालूंगा। और इन लकड़ी के गुटकों पे हम किसी भी तरीका की मोटर वाइंड कर सकते हैं। इन लकड़ी के गुटकों पे हम किसी भी तरीके की मोटर wanding कर सकते हैं। ये आप देख सकते हो, एक से चार की पिच में हम डालेंगे, बीच में हम दो स्लॉट खाली छोड़ेंगे। इसे हम एक से चार की पिच कहते हैं। देखा होगा आपने, ये मैंने बीच में दो स्लॉट खाली छोड़ दिए हैं। और इसके बाद हम दूसरा ये सेट लेंगे और एक से छः की पिच में डालेंगे। एक से छः की पिच में हम डालेंगे इसको, और ऊपर इसके you paper लगा लेंगे।
देख सकते हो आप, बहुत इजी तरीके से हमारी wanding हो रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। बस इसी तरीके से आप इस वीडियो को फॉलो करके आप motor wanding बड़े इजी तरीके से सीख सकते हो। कोई परेशानी नहीं होगी आपको, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप इसी वीडियो को देख के motor wanding बड़े इजीली तरीके से सीख सकते हो। बाकी मैंने पंद्रह इंची एग्जॉस्ट की फुल wanding डाटे के साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक डाल दिया है, आप वहां से जाके भी मेरा motor wanding देख सकते हो। बाकी अलग-अलग तरीके की मैं motor wanding करूँगा अलग-अलग तरीके से, और भी फार्मूले आपको मैं बताऊंगा कि गुटकों के अलावा और किस-किस चीज़ पे वाइंड हो सकती है मोटर, आगे उन पे भी मैं वीडियो बनाऊंगा। और ये हमारा दूसरा सेट डलने जा रहा है, ये भी हमारा एक से चार के पिच में ही डलेगा। ये यू लगा लिया है हमने, इसके ऊपर हमने पेपर यू लगा दिया है। और मोटर काटने की और पेपर डालने की भी मैंने शॉर्ट वीडियो बना रखी है इसी मोटर की, मेरे चैनल पर जाके आप देख सकते हो, शॉर्ट वीडियो आपको मिल जाएगी। इस वीडियो को एंड तक देखो, मैं और भी आपको जानकारी दूंगा इस वीडियो में मोटर के रिलेटेड। लच्छे पे और लकड़ी के गुटकों पे मोटर बनाने में बहुत फ़र्क है, लेकिन मुझे लकड़ी के गुटकों पे ही मोटर बनाना अच्छा लगता है, क्योंकि लच्छा कई बारी छोटा बन जाता है, कई बारी टाइट बनता है। उसकी पैमाइश करो, उसको नापो। हमारे लकड़ी के गुटके तकरीबन सभी मोटरों के बना के रख रखे हैं मैंने, एक इंची, सवा इंची, डेढ़ इंची, पंद्रह इंची एग्जॉस्ट, अट्ठारह इंची एग्जॉस्ट, किट, एपी मोटर, इन सब के लकड़ी के गुटके मैंने बना के रेडी कर रखे हैं। देख सकते हो हमारा दूसरा साइड भी बहुत बढ़िया डल गया आराम से। अब हम तीसरा साइड डालेंगे इसका। हमारा जब दो सेट डल गए तो दो वायर निकली हैं, ऐसे ही दो सेट और डल के दो वायर निकलेंगी। हम इसको चाहते तो एक ही बार में हम ये चारों सेट उतार सकते हैं, जिसमें कि हमारी केवल सिर्फ दो ही वायर निकलेगी, लेकिन मैं दो दो के सेट उतार रहा हूँ। ये हमारा तीसरा सेट भी लगभग डल गया है। अब ये हम चौथा सेट डालेंगे इसके अंदर। और इसके मोटर के डाटे के बारे में मैं बताऊंगा आपको आगे। वीडियो को पूरी देखो एंड तक। वीडियो में आपको और भी जानकारी दूंगा मैं इस वीडियो में कि मोटर बनाना या न्यू वाइंडर जो motor winding सीखना चाहते हैं, इस वीडियो को फॉलो करके बहुत अच्छे तरीके से, बहुत ईज़िली तरीके से वाइंडिंग सीख सकते हैं। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि हमारे को कुछ समझ में नहीं आ रहा, हमें वीडियो में कुछ क्लियर नहीं हो रहा। मैं आपको एक फार्मूला बताऊंगा, जो कि उस फार्मूले को आप फॉलो करोगे तो एक ईज़िली तरीके से आप वाइंडिंग कर सकते हो लगभग किसी भी तरीके की। ये हमारा चौथा सेट भी डल चुका है। ये हमारा चौथा सेट डल गया है। अब इसके ऊपर हम कॉटन टेप लगाएंगे। ये जॉनसन कॉटन टेप होती है, इसको हम लगाएंगे। अगर आपके पास ये टेप नहीं है तो आप पेपर भी लगा सकते हैं बीच में। अगर हमारे पास टेप है तो हम टेप ही लगाएंगे। अगर आपके पास टेप नहीं है तो आप इसके अंदर पेपर भी लगा सकते हैं। उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा कि पेपर कैसे लगाएंगे इसमें। ये टेप ना लगा के आप पेपर भी लगा सकते हैं।
अब इसके हम कनेक्शन करेंगे। आपने देखा होगा जब हमने दो दो के सेट बनाए थे, जो दो सेट के अंदर से हमारी दो वायर निकली थी और दो सेट के अंदर से हमारी दो वायर निकली थी, तो हम एक एक सेट में से एक एक वायर ले लेंगे, एक दूसरे सेट में से, एक दूसरे सेट में से ये दो वायर लेके इसमें हम जीरो नंबर की स्लीव डालेंगे। ये इस तरीके से हम स्लीव डालेंगे इसके अंदर और इसको आपस में हम कनेक्शन कर लेंगे इसी तरीके से। और लाइटर की मदद से हम इसको जला लेंगे। ये हमने लाइटर की मदद से इसको जला लिया है। आप चाहो तो रेगमाल की मदद से भी इसको साफ़ कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो। उस पर वार्निश होती है, कोटिंग होती है एक। अगर हम इसको नहीं जलाएंगे तो हमारे कनेक्शन नहीं होंगे। तो इसको हमें जलाना बहुत ज़रूरी होता है। इसके ऊपर से हमें जो कोटिंग है वो हटानी बहुत ज़रूरी है, तभी हमारे कनेक्शन होंगे। जलाने के बाद इसे राउंड राउंड घुमाओगे आप तो हमारे कनेक्शन बहुत अच्छे से हो जाएंगे। हमें इस पर सोल्डरिंग करने की भी ज़रूरत नहीं है, हमारे कनेक्शन बहुत अच्छे से हो गए हैं। ये, ये हमने इसमें स्लीव लगा दी है और इसके अंदर भी हम कॉटन टेप लगाएंगे, जैसे हमने पीछे की साइड लगाई थी, सेम उसी तरीके से इसमें भी हम कॉटन टेप लगाएंगे। इसी तरीके से हम कॉटन टेप लगाएंगे। तो हम डाटे के बारे में बात कर रहे थे। जैसे आप कोई भी motor wind करते हो तो डाटा आप उसी ही मोटर का निकाल सकते हो। जब आप उस मोटर को काटते हो तो एक सेट रनिंग का और एक सेट स्टार्टिंग का आप निकाल सकते हो और उसके बाद उसको काउंट करके वही डाटा डाल सकते हो सेम, और उस वायर को हम गेज करके वही डाटा वही वायर हम निकाल सकते हैं और वही डाटा डाल के हम मोटर कंप्लीट कर सकते हैं। कोई सी भी मोटर हो, चाहे वो किट हो, एग्जॉस्ट हो, कोई सी भी पानी की मोटर हो, समरसेबल हो, कोई सी भी मोटर हो, हम उसका डाटा आराम से इजी तरीके से ले सकते हैं और वही डाटा डाल के हम मोटर कंप्लीट कर सकते हैं।
अगर आपको कोई मोटर का डाटा नहीं मिलता तो इसकी wanding की एक बुक आती है, आप उसको परचेज़ करके उसमें से कोई भी मोटर का डाटा ले सकते हो। और आपको गूगल पे भी इसका motor winding का डाटा मिल जाता है, सर्च करोगे तो आप आप वहाँ से भी डाटा ले सकते हो। लेकिन तकरीबन आपको डाटा मिल जाता है खुद ही। आप जब मोटर काटोगे ना तो उसका एक स्टार्टिंग का सेट ले लो और एक रनिंग का, उसको आप गिन के काउंट करके सेम डाटा वही निकाल के डाल सकते हो आप मोटर के अंदर। गेज मीटर से आप गेज कर सकते हो वायर का कि कौन से नंबर की ये वायर है। ये मशीन की मोटर बनाई है मैंने, सेम उसी तरीके से बनाई है मैंने। इसका सेट काट लिया था और काउंट करके वही डाटा मैं डाल रहा हूँ इसके अंदर। तो आप भी उसी ही तरीके से कोई सी भी मोटर का डाटा निकाल सकते हो और निकाल के मोटर बना सकते हो इजी तरीके से। डाटे का तो हो गया, अब ये फार्मूला है, ये फार्मूला आप समझ लो कि ये किस तरीके से मैं वाइंड कर रहा हूँ। आप सेम इसी फार्मूले से वाइंड करो, आपकी मोटर बहुत इजी तरीके से बन जाएगी। आप इसके लकड़ी के गुटके बना सकते हो और इस पर वाइंड करो, बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। इसमें कोई लच्छे वाली प्रॉब्लम नहीं है कि लच्छे को लेफ़्ट साइड घुमाओ या राइट साइड घुमाओ, दो बारी डालो, तीन बारी डालो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखो हमारी मोटर स्टार्टिंग भी डल चुकी है। अब इसके अंदर हम धागा लगाएंगे। ये इस तरीके से हम इसमें धागा भी लगा लेंगे। जो न्यू वाइंडर हैं वो आप लकड़ी के गुटकों पे अगर मोटर बनाना सीखोगे, ये देखो कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। अगर आप लकड़ी के गुटकों पे मोटर बनाना सीखोगे तो बहुत अच्छी तरीके से आप wanding करना सीख जाओगे।
इसी तरीके से आप किसी भी मोटर को वाइंड कर सकते हो। ये हमने कनेक्शन करे हैं, सेम उसी तरीके से करेंगे। जो एक सेट हमने दूस एक सेट की वायर और एक दूसरे सेट की वायर को एक एक ले लेंगे हम, उसको हम आपस में स्लीव डाल के कनेक्शन कर लेंगे। तो हमारी टोटल चार वायर हो जाएगी, दो रनिंग की और दो स्टार्टिंग की। और उसके बाद इसको हम जला लेंगे। वायर को हमने जला लिया, आप चाहो तो रेगमाल से भी साफ़ कर सकते हो, लेकिन मैं शुरू से ही वायर जला के ही करता हूँ कनेक्शन। ये हमारे अब टोटल चार वायर रह गई है, दो हमारी रनिंग की है, दो स्टार्टिंग की है। और इसके अंदर स्लीव डाल लेंगे हम। ज़ीरो नंबर की मैंने स्लीव डाल ली है, चारों के अंदर हम स्लीव डाल लेंगे। और इसके अंदर हम इसकी लीडें निकालेंगे। लीडें कैसे निकालेंगे वो हम देखेंगे अभी इस वीडियो में। इसके लीडें निकालने में भी कोई दिक्कत नहीं है, बहुत इजी तरीके से लीडें निकलती हैं। और आप चाहो तो इसकी चारों वायर बाहर निकाल सकते हो, लेकिन मैं इसकी तीन वायर ही निकालूंगा, एक स्टार्टिंग की और एक रनिंग की लेके इसका हम कॉमन बनाएंगे। आप चाहो तो दोनों, दो रनिंग और दो स्टार्टिंग की बाहर निकाल सकते हो, लेकिन मैं इसकी टोटल तीन तार बाहर निकालूंगा। एक स्टार्टिंग और एक रनिंग की वायर लेके इसको कनेक्शन करेंगे, इसको हम कॉमन बनाएंगे। देख सकते हो ये मैं कॉमन वायर के कनेक्शन कर रहा हूँ, जो कि मैंने ग्रीन वायर बनाई है कॉमन। और अब हम स्टार्टिंग की कनेक्शन करेंगे, जो कि मैंने रेड वायर बनाई है। ये देख सकते हो आप, ये रेड वायर है। येलो हम रनिंग की बनाएंगे। ये मैंने रनिंग की बना ली है। आप चाहो तो अपने हिसाब से कलर लगा सकते हो, लेकिन मैंने ग्रीन कॉमन बनाई है, रेड स्टार्टिंग बनाई है, रनिंग पीली बनाई है। और इसके अंदर हम तीन नंबर की स्लीव डालेंगे अब ऊपर से। इसके अंदर हम तीन नंबर की स्लीव डालेंगे तीनों वायर के अंदर। इसके अंदर डाल के इसको भी हम धागा करेंगे। जैसे धागा हमने नीचे लगाया था वैसे ही धागा इसमें भी बांधेंगे हम। आप देखो कैसे बांधते हैं हम धागा इस वीडियो में। और मैं अलग-अलग तरीके की wanding karneka तरीके से वीडियो बनाऊंगा कि अलग-अलग तरीके से कैसे वाइंड होती है मोटरें। लच्छे पे भी बनाऊंगा और गुटकों पे भी बनाऊंगा। और अपना चौबीस लाट की ये मोटर है, हम छत्तीस लाट किट पे भी बनाएंगे, चौबीस लाट पे भी बनाएंगे, वीडियो बनाएंगे अलग से। और लकड़ी के गुटकों पे और लच्छे पे भी बनाएंगे, लेकिन मैं लकड़ी के गुटकों पे ही मोटर बनाना पसंद करता हूँ। इसमें मेरे को बहुत इजी लगता है और बहुत आसानी से मोटर बनती है। ये हम लीड निकाल रहे हैं। इसमें हमें लकड़ी के गुटकों पे बनाने में एक फ़ायदा है कि हम हमारे को नापना नहीं पड़ता, पैमाइश नहीं करनी पड़ती कि कितने इंची की मोटर है, कितना लच्छा बड़ा रखना है, कितना छोटा रखना है। बस लकड़ी के गुटके हमने अलग-अलग साइज़ के बना रखे हैं।
उसी की तरीके से हम वाइंड करते हैं। मैंने हर साइज़ के तकरीबन गुटके बना रखे हैं और कोई न्यू तरीके की मोटर आती है तो पंद्रह से बीस मिनट में हम उस साइज़ के गुटके बना लेते हैं, जो कि हमारे पास नहीं होते। तो कोई दिक्कत नहीं है गुटके बनाने में। इस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि वो गुटकों की पैमाइश कैसे करते हैं और उसको बनाने का तरीका क्या है, उसको बनाने के तरीके क्या हैं लकड़ी के गुटके, और कैसे हम पैमाइश करके इस लड़की लकड़ी के गुटकों को बनाते हैं, उस पर भी स्पेशल हम वीडियो बनाएंगे। ये देखो आप, धागा हमने कर लिया है। और सबसे अच्छी बात है कि इस लकड़ी के गुटकों पे मोटर बनाने में ना फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है, बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है, जो कि आप देखोगे कि बिल्कुल आपको लगेगा कि कंपनी की जैसी वाइंड हुई है ये, लेकिन ये हमने हाथ से ही वाइंड करी है, लेकिन फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। कोई कोयल ऐसी नहीं लगेगी आपको उठी हुई है, बैठी हुई है, मोटी है जी, बिल्कुल एक्यूरेट सारी कोयल बैठती है और बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग आती है इसमें। अब हम इसको हल्की हल्की पिलास या लकड़ी की मदद से इसकी कोयल को बिठाएंगे। आप चाहो तो लकड़ी के लकड़ी से हल्की हल्की पेचकस की मदद से इन कोयलों को बिठा लो इस तरीके से। इस तरीके से हमने इस कोयलों को बिठा लिया है और जो हमारे पेपर थोड़े बहुत उठे हुए हैं उसको हम इस फन्नी की मदद से, यानी इस पत्ती की मदद से हम इसको बिठाएंगे इस तरीके से। अब इस मोटर को हम चेक करेंगे। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। अब इसकी हम टेस्टिंग करेंगे।
ये हमारा सीरीज लैंप है, बहुत अच्छा, हमारी मोटर ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। अर्थ हम चेक करेंगे। Thanks for watching.